Good morning friends, welcome to my channel. मेरे new channel the miracle astro 24 में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि आज सोवन सावन सोमवार का पहला शनिवार है और आपको पता है जिस तरह सावन सोमवार के सारे सोमवार बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं, बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, उसी तरह सावन सोमवार का शनिवार भी अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर इस दिन भी आप कुछ उपाय करते हैं, पूजा पाठ करते हैं तो इसका भी संपूर्ण फल मिलता है आपको। तो आइए जानते हैं कि क्या करें जिससे हमको shanidev ki kripa प्राप्त हो। और ये छोटे छोटे उपाय हैं, कुछ कुछ टिप है, तो इसको आप करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपकी कुंडली में शनि अशुभ स्थिति में हो तो भाग्य आपका साथ नहीं देगा। इसके लिए आपको भगवान shanidev ko prasann करना होगा। शनिवार का दिन इसके लिए खास माना जाता है। जानिए शनिवार के दिन ऐसा क्या उपाय करें जिससे आपको शुभ फल मिले। शनिवार को 19 हाथ लंबा काला धागा लेकर उसकी माला बनाएं। अब इस माला को शनिदेव पर चढ़ाएं और कुछ देर बाद इस काले धागे को, इस माला को गले में धारण करें। अगर आप चाहें तो इसे दाहिने हाथ में भी बांध सकते हैं। इस प्रयोग से शनिदेव का प्रकोप कम हो सकता है। अगर आपको आपके जीवन साथी स्वास्थ्य संबंधी कोई भी परेशानी लग रही तो बरगद के पेड़ की जड़ में दूध डालें और दूध डालने से जो मिट्टी गीली हो उसे मस्तक पर लगाएं। स्वास्थ्य संबंधी सारी परेशानियां से आपको छुटकारा मिल जाएगा। मानसिक विकारों से छुटकारा पाने के लिए प्रत्येक शनिवार के दिन गुड़ और नारियल के तेल में कपूर मिलाकर पीपल के पेड़ के नीचे रखा है। मानसिक रूप से आपको शांति मिलेगी। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी और इसे कर कर आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो thank you for watching and please subscribe and like my YouTube channel. Thank you so much.